हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक पेज computer gyan book. आज आपके लिए मैं वीडियो लेके आया हूं सी लैंग्वेज की कोडिंग में compound interest कैसे निकालेंगे। compound interest निकालने के लिए आपको कोड कैसे टाइप करने हैं, सी लैंग्वेज में कैसे प्रोग्राम बनाना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिए, इसके ऊपर बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोज आते रहते हैं। तो काफ़ी दिन बाद मैंने कुछ वीडियो डाले थे C प्रोग्रामिंग के, तो उसमें व्यूज़ जो हैं अच्छे आए हैं, व्यूज़ अच्छे रहे हैं। तो व्यूज़ को देखते हुए मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो और डालते हैं। अब की बार मैं आपके लिए लेके आया हूँ compound interest का वीडियो, यानी चक्रवृद्धि ब्याज। इसके बाद में अगर आप कहते हो तो आपके लिए मैं सिंपल इंटरेस्ट यानी साधारण ब्याज का भी प्रोग्राम लेके आऊँगा। तो अभी चलिए स्क्रीन पे चलते हैं और दिखाते हैं आपको प्रोग्राम के अंदर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, C प्रोग्राम का जो सॉफ्टवेयर है टर्बो सी प्लस प्लस, उसे डबल क्लिक करके ओपन कर लेंगे। मैंने आपको बता दिया है कैसे इंस्टॉल करना है, वो सारा सब कुछ मैंने पहले ही आपको बता दिया है। तो यहाँ पे देखो C प्रोग्राम हमारा खुल चुका है और इसके ऊपर डबल क्लिक करके हम यहाँ पे फाइल न्यू ले लेंगे। ये हमने फाइल ले लिया है, इसे थोड़ा बड़ा कर लेंगे। अब क्या करना है, हमें यहाँ से कोड टाइप करना है। कोड शुरुआत करते हैं टाइप करना। तो कोड के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको हैशटैग लगाना है। हैशटैग लगाने के बाद इंक्लूड लगाना है I N C L U D E और S T D I O dot H लगाना है। ये कॉमन फाइल है, हेडर फाइल है, ये सभी में लगानी ही पड़ेंगी आपको। जो भी प्रोग्राम आप लिखोगे वो सारे के सारे इंक्लूड लगाएंगे। फिर यहाँ पे conio dot H, conio dot H लगाने के बाद यहाँ पे एक आपको जब भी आप इसके अंदर मैथ की गणनाएं करते हैं तो इसके अंदर जैसे हमारे पास प्रिंस होगा, मूलधन होगा, उसके बाद में हम मूलधन को माइनस करेंगे, फिर हमारे पास ब्याज बच जाएगा। इस तरीके से हम दो क्रियाएं करेंगे इसमें। तो उसके लिए हमारे पास एक है, इसके अंदर हमें जोड़ना है हैश इंक्लूड मेथड। यहाँ पे इंक्लूड लगाना है पहले, include I N C L U D E less than A T H math, ठीक है, डॉट एच लगाएंगे, ये हेडर फाइल लगा देंगे यहाँ। अब हमें यहाँ पे वॉइड मेन लगाना है, ये जरूरी होता है, अगर ये नहीं लगाते हो तो आपकी हेडर फाइल नहीं मानी जाएंगी कि आपने डाल रखी है क्या। फिर यहाँ पे नीचे फ्लोट वैल्यू, क्योंकि इसके अंदर दोस्तों करेंसी जो होती है वो दशमलव में भी आ सकती है, तो हम यहाँ पे फ्लोट वैल्यू लगा लेते हैं। पी पहले टाइप करेंगे P comma R comma T comma C I. C I का मतलब है compound interest. अब C L R S C R. ये हमने यहाँ पे क्लियर स्क्रीन कर दिया है ताकि जो भी हम आउटपुट लें वो सारा हमें सही सही मिलता ले। तो इसमें C L R S C R हमने क्लियर स्क्रीन कर दिया है। इसके बाद में यहाँ पे हमारे पास है प्रिंटफ। आउटपुट स्क्रीन पे क्या आना चाहिए शुरू में, तो वो हम यहाँ पे लगाएंगे इंटर द प्रिंसिपल। प्रिंसिपल का मतलब होता है मूलधन। फिर यहाँ पे रेट लगाएंगे, फिर रेट के बाद में कोमा देंगे, कोमा देने के बाद हम यहाँ पे टाइम देंगे, टाइम फिर इक्वल कर देंगे यहाँ और इन्वर्टेड कोमा बंद कर देंगे, सेमीकोलन डाल देंगे। ये हमारा आउटपुट स्क्रीन पे प्रिंट होगा। इसके बाद में हम स्कैनएफ लगाते हैं, यहाँ पे वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं। तो वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे तो हमने फ्लोटिंग वैल्यू लिया है तो इसलिए परसेंट एफ लगाएंगे। तीन लिए हैं तो परसेंट तीन एफ लगाने हैं आपको। लगातार हम यहाँ पे परसेंट एफ तीन बार यूज करेंगे। ये फ्लोटिंग वैल्यू के लिए है। हमारे पास दो तीन ऑपरेटर हैं। पहला एंड ऑपरेटर पी है, फिर दूसरा हमारे पास एंड ऑपरेटर आर है, फिर तीसरा हमारे पास एंड ऑपरेटर टी है। ये हमें टाइप करने होंगे, दो ऑपरेटर हैं, फिर सेमीकोलन डाल देंगे। इसके बाद में नीचे हमारे पास सूत्र लगाना होता है, जो सूत्र लगा देंगे हम सी आई इक्वल टी, फिर यहाँ पे मल्टीप्लाई का चिन्ह लगाएंगे, पावर लगाएंगे इसके, फिर यहाँ पे कोष्टक स्टार्ट करेंगे, फिर इसके बाद में वन प्लस आर लगाएंगे, वन प्लस आर, उसके बाद में डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, तो हंड्रेड से हमने डिवाइड कर दिया है। फिर कोष्टक बंद करेंगे, कोमा लगाएंगे, फिर यहाँ पे टी देंगे, फिर कोमा, फिर कोष्टक बंद करेंगे। कोष्टक बंद करने के बाद माइनस पी करेंगे और सेमीकोलन लगा देंगे। अभी यहाँ पे एक कोष्टक और ऑन करना पड़ेगा हमें, दो कोष्टक लगाने होते हैं तो दो हमने यहाँ पे डाल देंगे। और इसको हम एक बार कॉपी कर लेते हैं क्योंकि हमें कोष्टक डालना है, तो यहाँ से कट कर लेंगे, फिर कोष्टक लगा देंगे एक और, फिर यहाँ पे एडिट में जाके पेस्ट कर देंगे। ऐसा करने के बाद हमने यहाँ पे जो दो कोष्टक हैं वो बंद कर दिए हैं। अब प्रिंटफ करेंगे, नीचे यहाँ पे इंटर दबा के नीचे कर देंगे प्रिंटफ, जो हमें आउटपुट में चाहिए। तो यहाँ पे compound interest करेंगे, compound interest लिखेंगे। इसके बाद में इक्वल लगाएंगे, परसेंट एफ कर देंगे यहाँ, फिर पॉइंट टू पॉइंट टू लिख करके यहाँ पे एफ लगाएंगे। ये इसलिए है क्योंकि हमें डबल करना है यहाँ पे, तो सी आई कर देंगे, फिर कोष्टक बंद कर देंगे, सेमीकोलन कर देंगे और गेट टच यहाँ पे लगा देंगे और कोष्टक बंद करेंगे, सेमीकोलन और गेट टच। अभी दोस्तों हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये पूरा प्रोग्राम हमने बना दिया है। अब हमें क्या करना है, कंट्रोल एफ नाइन दबाना है। कंट्रोल एफ नाइन दबाएंगे तो इसमें कोई भी एरर नहीं है, हमारा प्रोग्राम इजीली यहाँ पे हो चुका है रन। अब यहाँ पे जैसे हमारे पास 2000 मूलधन है, 2000, और फिर यहाँ पे रेट है, रेट आठ रुपये है, इंटर दबाएंगे, compound interest दोबारा से कंट्रोल एफ नाइन करेंगे, 2000, फिर यहाँ पे स्पेस देंगे, आठ देंगे, फिर यहाँ पे दो और इंटर करेंगे, तो यहाँ पे तीन सौ बत्तीस रुपये हमारे बनते हैं जो compound interest के हैं। तो ये एकदम करेक्ट है, तीन सौ बत्तीस पॉइंट अस्सी पैसे जो हमें दिखा रहा है। तो दोस्तों ये प्रोग्राम है और बिल्कुल सही प्रोग्राम है। आप चाहो तो इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं इन सभी के बारे में आपको बताऊं, सर्च, रन, कंपाइल, इनके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं इनके सभी टूल्स के बारे में एक वीडियो बना के डाल दूंगा कंप्लीट। तो दोस्तों ये वीडियो आपको शेयर करना है अपने फ्रेंड्स में, और इससे रिलेटेड और भी वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।